तब तक मौलवी साहब मंदिर के द्वार तक पहुंच चुके थे। लगभग पांच फुट पांच इंच की लंबाई, सफेद कुर्ते पर एक हाथ की चौड़ाई वाला पजामा, सफेद नूरानी लंबी दाढ़ी और पूरे कपड़ों से आती इत्र की खुशबू के साथ सिकंदरपुर के मस्जिद टोला के रहने वाले मौलवी शकील मियां ने जैसे ही मंदिर के अंदर पांव रखा, भारत के गंगा जमुना संस्कृति का वो दृश्य पैदा हुआ जिसे देख हर भारतवासी गर्व कर सकता था। जो कमाल मिलजुल कर जीने की कोशिश में नाकाम हिंदू मुसलमान एक दूसरे से करीब आकर कभी नहीं कर पाते, उसे एक भूत ने कर दिखाया था। इस देश को ऐसे भूतों का आभारी होना चाहिए। एक पंडित ने मंदिर के द्वार पर अभिवादन करते हुए एक मौलवी का स्वागत किया था। भारत कभी कभी ही इतना सुंदर दिखता था। यह दृश्य ठीक उसी तरह ऐतिहासिक बन पड़ा था जैसे स्वतंत्रता संग्राम के दौरान स्वामी श्रद्धानंद का जामा मस्जिद में स्वागत कर उन्हें बोलने बुलाया गया था। ऐसे ही बहुत सारी विचारधाराओं को एक साथ समेटते हुए चलता है Nilotpal Mrinal जी का ये उपन्यास Aughad. साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार से सम्मानित Nilotpal Mrinal 21वीं सदी की नई पीढ़ी के सर्वाधिक लोकप्रिय लेखकों में से एक हैं, जिनमें कलम के साथ साथ राजनीतिक और सामाजिक मुद्दों पर जमीनी रूप से लड़ने का भी तेवर है। इसलिए इनके लेखन में सामाजिक विषमताएं, विडंबनाएं और आपसी संघर्ष बहुत स्पष्ट रूप से दृष्टिगोचर होते हैं। लेखन के अलावा लोक गायन और कविताएं में बराबर गति रखने वाले नीलोत्पल ने अपने उपन्यास Dark Horse के बरबर Aughad में ग्रामीण भारत के राजनीतिक सामाजिक जटिलता की गांठ पर अपनी कलम रखी है। Aughad नई वाली हिंदी के वितान का एक नया विस्तार है। नमस्ते, मैं हूं अंजलि और स्वागत करती हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल में। अपने इस चैनल storytelleranu के माध्यम से हिंदी साहित्य की किताबों को आप तक पहुंचाने की मैं एक छोटी सी कोशिश करती हूँ। तो अगर आपको मेरी ये कोशिश पसंद आए तो जल्दी से इस कोने वाले सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। आपके सब्सक्रिप्शन मुझे प्रेरणा देते हैं और भी बुक्स और नॉवेल्स के अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने और उन्हें आप तक पहुंचाने के लिए। तो चलिए अब बिना देरी के शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं कि क्या है इस उपन्यास में। Aughad ग्रामीण पृष्ठभूमि पर लिखा गया एक उपन्यास है जिसकी कहानी सिकंदरपुर और मलखानपुर के इर्द गिर्द घूमती रहती है। Aughad का कथानक मलखानपुर और सिकंदरपुर की पृष्ठभूमि पर चुनाव से पूर्व का माहौल उकेरा गया है, जो धीरे धीरे सामंतवाद, जाति व्यवस्था, छुआछूत, स्त्री विमर्श, उत्सव, अकाल, ग्रामीण राजनीति, पत्रकारिता, प्रशासन आदि पर आवश्यक विराम लेता है तथा उसकी विसंगतियों पर सीधे, सपाट और सरल लहजे में प्रहार करता है। आरंभ, मध्य और अंत की बात करें तो Aughad का आरंभ भी आरंभ है और अंत भी एक आरंभ ही है।
अपने पिछले उपन्यास Dark Horse में लेखक Nilotpal Mrinal ने दिल्ली में रहकर सिविल सर्विसेज की तैयारी करने वाले हिंदी पट्टी के लड़कों के संघर्ष की रटी रटाई कहानी बयां करने के बावजूद अपने ट्रीटमेंट से बता दिया कि वे किस कैलिबर के लेखक हैं। अपने नए उपन्यास Aughad में उन्होंने उसी कैलिबर का भरपूर प्रदर्शन किया है। यहाँ वे चीजों को केवल देखते ही नहीं बल्कि उनकी बड़ी बारीकी से समीक्षा भी करते चलते हैं, अपनी राय भी जाहिर करते हैं, पर साथ ही साथ तटस्थ बने रहने में भी कामयाब होते हैं। भारतीय समाज, राजनीति और जीवन दर्शन के एक दूसरे से गुत्थम गुत्था पक्षों को उन्होंने बड़ी ही नफासत से परिचित कराया है इस उपन्यास में। लेखक हमें हिंदी पट्टी के एक गांव में लेकर चलते हैं। दौर है तब का जब हर किसी के हाथों में मोबाइल आना शुरू ही हुआ था। संचार क्रांति लोगों को पास लाने का दावा कर रही थी। गांव के हरिजन टोले में एक मंदिर बन रहा था। उससे गांव के सम्मानित रहवासियों में अजीब सी बेचैनी है। इस बेचैनी को बयां करते हुए लेखक ने भारतीय समाज के उस चेहरे को बेनकाब किया है जो खुद को आधुनिक मानता है और भयंकर पूर्वाग्रहों से ग्रस्त है। उपन्यास में हर जाति के किरदार हैं, उनकी अलग कहानियां हैं। इन सभी किरदारों के बीच है जाति विहीन बिरंची, जो जो सामंतवाद की दीवार को अपनी पेशाब के नमक के माध्यम से गिराने की कोशिश करता है। उसकी हर बात को सीरियसली लेता लखन लोहार और गांव में बड़ा नाम बनता जा रहा पवित्र दास उसके साथी हैं। उसी गांव में रहते हैं पुराने घाघ पुरुषोत्तम सिंह, जो बेटे फूफन सिंह को बदलती दुनिया की समझ देते हुए नजर आते हैं। उपन्यास में मुख्य कहानी के साथ साथ और भी कई कहानियां चलती जाती हैं। गणेशी महतो और उनके बेटे रोहित की कहानी गांव की उस दिशा को बयां करती है जहां किसान नहीं चाहता कि उसका बेटा खेती-बाड़ी के चक्कर में फंसे। उसकी छाती इसी बात से फूल जाती है कि उसका बेटा ऊंची जाति के बड़े-बड़े लोगों के बीच उठने बैठने लगा है। मुरारी साव, जगदीश यादव, बैजनाथ मंडल, पैरागी पांडे, लड्डन मियां, बद्री मिश्र, दरोगा पारसनाथ पासवान, गांव का झोला छाप डॉक्टर बलेंदु मिश्र, लटकू भंडारी, आंगनवाड़ी सेविका मधु, काशी शाह, शिक्षक कामता प्रसाद और दिल्ली के एक विश्वविद्यालय में पढ़ने वाला उनका नया नया वामपंथी बेटा शेखर जैसे तमाम किरदारों की मुख्य कहानियों में भागीदारी के अलावा अपनी अपनी विसंगतियों से भरी अलग कहानियां भी हैं। हर किसी का चेहरा बेनकाब है, पर सामने वाला उस पर जबरदस्ती संस्कारों के नकाब ओढ़ने की असफल कोशिश करता है। लोकतंत्र का सबसे पावन पर्व यानी चुनाव के आते ही गांव का समीकरण बदलना शुरू हो जाता है। पंचायत चुनाव की गहमा गहमी ने पूरे गांव को अंदर ही अंदर दो ध्रुवों में बांट दिया है।
एक और है गांव के पुराने सामंत पुरुषोत्तम सिंह की वसीयत संभाल रहे उनके पुत्र फूफन सिंह, तो दूसरी ओर है हरजन बस्ती का नया अमीर पवित्र दास। इस संघर्ष में सबसे अहम किरदार बनकर उभरता है पवित्र दास को चुनाव लड़ाने और जीतने का सपना दिखाने वाला बिरंची। बिरंची की मौजूदगी उपन्यास को बेहद रोचक बनाती है। क्या सामंतवाद की दीवार को पेशाब के नमक से डहाने की बिरंची की कोशिश कामयाब होगी? क्या सच में पवित्र दास वह बदलाव ला पाएगा जिसकी उम्मीद बिरंची समेत गांव के दबे कुचले लोगों ने लगा रखी है? क्या फूफन सिंह और उनका शातिर पिता आसानी से हार मान लेंगे? इन सवालों के जवाब आखिरी पन्नों तक आपको मिल जाएंगे, पर उससे पहले आप गांव की जिंदगी और राजनीति के कई ऐसे राज से रूबरू होंगे जिन्हें जानने के बाद एक बार तो मन घृणा से भर उठेगा। ऐसा इसलिए भी क्योंकि हम गांवों को उस दृष्टि से देखने के लिए मानसिक रूप से तैयार नहीं हैं। हमारी फिल्मों और यहाँ तक कि किताबों में भी गांव का अर्थ है वह जगह जहां निहायत ही भोले भाले और मासूम से लोग रहते हैं। शहरी पाठकों और दर्शकों के मन में बनाई गई गांव की इस तस्वीर पर से गलतफहमियों की धूल झाड़ने की सफल कोशिश की है Nilotpal Mrinal ने। कह सकते हैं कि भारतीय गांवों की बिल्कुल सही तस्वीर दिखाती है ये किताब। Aughad में भारतीय समाज की विसंगतियों पर प्रहार करते हुए लोग लोकतंत्र के वास्तविक चेहरा से रूबरू कराते हैं नीलोत्पल। चाहे दक्षिणपंथी हो या वामपंथी, हिंदू हो या मुस्लिम, अगड़ा हो या पिछड़ा और दलित, लेखक ने हर किसी को उसके असली चेहरे के साथ सामने ला खड़ा किया है। यदि आप भारतीय गांवों को जानना चाहते हैं तो Aughad जरूर पढ़ें। गांव में जिस तरह से जातीय भेदभाव देखने को मिलता है उसे लेखक ने बखूबी अंजाम दिया है, जिसमें लेखक जाति की जड़ को तलाशते हुए कहता है कि हिंदुस्तान में ऊंची जाति के बारे में पता करना तो आसान है, लेकिन नीची जाति की खोज आज भी जारी है। यहाँ हर एक जाति के नीचे एक छोटी जाति बसती है, जैसे यादव के नीचे बनिया, बनिया के नीचे चमार आता है और क्षत्रिय के लिए तो दोनों ही नीची जाति हैं और उससे भी ऊपर है एक और जाति, ब्राह्मण। आज भी जिस तरह गांव में सामंती व्यवस्था हावी है उसे लेखक ने बहुत ही निर्ममता पूर्वक चिन्हित किया है। चाहे राजपूत के बारे में लिखना हो या, या भूमिहार के बारे में, ब्राह्मण के बारे में लिखना हो या यादव के बारे में, बनिया के बारे में लिखना हो या फिर चमार के बारे में। पिछले एक दशक से गांव, घर और छोटे-छोटे मोहल्ले में जिस तरह से मोबाइल ने अपना आधिपत्य स्थापित किया है उसे लेखक ने समझाने की भरपूर कोशिश की है। मोबाइल किस तरह से लोगों की निजी जिंदगी का एक भाग बन गया, किसी को कुछ भी पता नहीं चला। चाहे औरत हो या बच्चे, जवान हो या बूढ़े लोग, अमीर और गरीब के बीच की खाई को मिटाने में मोबाइल का एक अहम योगदान है। इस समय में तकनीक ही एक ऐसी चीज है जिसने कि सामंतवादी व्यवस्था को बड़ी ही आसानी से पटखनी दी है। लेखक ने प्रशासन के क्रियाकलापों को भी बहुत ही निर्ममता पूर्वक उजागर किया है। वर्तमान समय में प्रशासन जमींदारों के घर का कुत्ता बनकर अपना कार्य करता है, उसे लेखक ने बहुत ही आसान तरीके से समझाने की कोशिश की है।
वर्तमान समय में प्रशासन के सामने सबसे बड़ी चुनौती भ्रष्टाचार और घूसखोरी से बचना है, परंतु प्रशासन ऐसा नहीं कर पाती है। उसे लेखक ने दरोगा और डीएसपी के जरिए समझाने की भी कोशिश की है। इसके अलावा जैसा कि हम सभी जानते हैं कि मीडिया को लोकतंत्र का चौथा स्तंभ बोला जाता है, परंतु वर्तमान परिदृश्य में वह भी कॉरपोरेट घरानों और राजनीतिज्ञों के हाथ का टट्टू बनकर रह गया है। मीडिया अब जनता के संदेशवाहक नहीं बल्कि राजनीतिक लोगों के लिए प्रचार सुविधा की तरह काम करती है। उसे भी लेखक ने समझाने का भरपूर प्रयास किया है। अगर हम साधारण भाषा में बोले तो लेखक ने मीडिया पर जबरदस्त हमला किया है, लेकिन अगर मीडिया इन बातों को समझ जाए तो वह वास्तव में लोकतंत्र का चौथा स्तंभ बन सकता है। लेखक ने Aughad के जरिए सामंतवादी मानसिकता को पूरी तरह से चुनौती देने का प्रयास किया है। पंचायत चुनाव में फूफन सिंह के खिलाफ पवित्र दास का उम्मीदवार बनना इसी कड़ी का एक जंजीर साबित हुआ है। सबसे ज्यादा हृदय विदारक बात यह है कि पवित्र भी खुद को सामंत बनने के चक्कर में या अन्य भाषा में कहे तो राजनीतिक बनने के चक्कर में वह खुद से ज्यादा दलित समाज के भरोसे को तोड़ता है, जिसे बिरंचिया ने अपने खून पसीने से सींचा था और बिरंचिया के खून से वह राजनीति का पहला कह कहा पड़ा। अंत में मैं यही कहूंगी कि Aughad मात्र मलखानपुर गांव की कहानी नहीं है, बल्कि हिंदुस्तान के हर उस गांव की कहानी है जहां सिस्टम से लड़ने के लिए कितनी बार बिरंची जन्म लेता है और कितनी बार मरता है। हर बार वह सामंत के हाथों से नहीं बल्कि सामंतवादी मानसिकता से हार जाता है। हर बार उसे फूफन सिंह जैसे गुंडे नहीं बल्कि पवित्र दास जैसे मित्र ही मारते हैं। तो अगर आप भी प्रेमचंद जी को मिस कर रहे हैं, अगर आप भी गांवों को, अपनी जड़ों को मिस कर रहे हैं, अगर आप भी एक ही समय में हंसने और रोने को मिस कर रहे हैं, अगर आप भी रिलायंस जियो की क्रांति वाले भारत को देखना चाहते हैं, अगर आप भी जाति व्यवस्था और धार्मिक विविधताओं को देखना चाहते हैं, तो मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि आपको ये किताब जरूर पढ़नी चाहिए। सच में नीलोत्पल ने कुछ तो अलग जादू कर दिया है इस किताब में, वरना भारतीय गांवों को किसी फिल्म की तरह पर्दे पर ना उतारकर पन्नों पर उतारना इतना भी आसान नहीं होता है। इस किताब का आरंभ भी एक आरंभ है और अंत भी एक आरंभ। किताब के अंत में मुझे यही लगा कि काश दो चार पन्ने और होते तो इस किताब के बारे में पता चल पाता कि आखिर आगे हुआ क्या। पर जैसे जीवन में दिन के अंत के साथ एक नए दिन का आरंभ होता है, वैसे ही किताब में भी एक अंत एक नया आरंभ की तरह ही है। अंततः मैं यही कहूंगी कि इस किताब को ना पढ़ने की कोई भी वजह नहीं है, इसलिए आपको इसे जरूर पढ़ना चाहिए। और ये book review आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही रोचक वीडियोस के लिए मेरे चैनल को जल्दी से subscribe कर दें। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। अब मिलेंगे किसी और वीडियो में किसी और बुक या किसी और नॉवेल के साथ। तो तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और यूं ही पढ़ते रहिए। Tata, bye bye.